आ रहे हैं वो दशावतार का आखरी अवतार कलकी वो पेड जो हम कलकी मूवी में भी देख सकते हैं शंभाला का सबसे पवित्र पेड जिसके नीचे भगवान कलकी का जन होने वाला है अश्वतामा को गुवान शिव का ही रूप माना जाता है इसलिए उनके माथे पर तीन लकीरे दिखाई देगी जिन्हें फिकुंदर दिलग कहा जाता है कलकी मूवी का सबसे बड़ा स्पोईलर जगनात के रत का चक्र ऐसा घूम के आएगा अपने हर फेरे में बस वो प्रलय ही संगलाएगा सनातन धर्म की एक ऐसी कहानी जो युगो युगो से सुनाई जा रही है एक ऐसी गाथा जो शुरू हुई थी कुरुक्षेत्र की भूमी पर महाभारत युद्ध के आखरी दिन दिये गए एक श्राप से वो श्राप जो आज हमारे अंत की ओर इशारा कर रहा है वो कहानी अश्वथामा और कलकी भगवान की जिस पर बनी कलकी मूवी के बाद हर कोई बस यही जानना चाता है कि यह कहानी कितनी सच है कई सारे सवाल, कई सारी फैन थेयरीज और इन सब में छुपे हैं महा भारत के कुछ ऐसे अंश जिनके बारे में बहुत कम लोग जानते हैं आ रहे हैं वो अहुदा मजदा, सेकेंड कमिंग, रुद्र चक्रिन, दशावतार का आखरी अवतार मुवी के शुरुवात में ही हम देखते हैं कि रूमी, भगवान कलकी के आने की बात करते हैं उन्होंने चार नाम लेकर कहा कि ये सब एक ही हैं, जो अंधेरे का विनाश करेंगे कई धर्मों में ऐसे योधा की बात की जाती है अहुदा मजदा, यानि वो जिसने शृष्टी बनाई है सेकेंड कमी, यानि जीजिस क्राइस्ट, दशावतार का आखरी अवतार, भगवान कलकी लेकिन रुद्र चक्रन, ये नाम हमें ले जाता है हमारी प्राचीन कहानियों में जहां हम जानते हैं कि भगवान कलकी का जन कैसे हुआ रुद्र चक्रन, यानि शंभाला का आखरी राजा, वो शहर, जहां भगवान कलकी का जन हुआ हिमालाय के परवतों के बीच, कहीं बसी हुई एक ऐसी जगह, जहां सिर्फ वो लोग जा सकते हैं जिन्होंने ग्यान और अध्यात्म की उच्चतम सीमा पार कर ली हो, जिनका मन बिलकुल साफ हो, जो इस दुनिया के सभी बंधनों से पूरी तरह मुक्त हो चुका हुआ इस लोग शंभाला को धर्ती पर स्वर्ख की तरह देखते हैं, तो कुछ कहते हैं कि ये जगह धर्ती पर है ही नहीं, बलकि ये तो एक अलग डाइमेंशन में एक्जिस्ट करती हैं, जहां सिर्फ स्पिरिचुली एडवांस लोग ट्रैवल कर सकते हैं माना जाता है कि यहां रहने वाले लोग अपने अध्यात्म के शक्ती से कोई भी रूप ले सकते हैं, किसी भी जगह, किसी भी समय में ट्रैवल कर सकते हैं शंभाला एक ऐसी सीक्रिट जगह है, जिसे ना सिर्फ सनातन धर्म, बलके तिबितिन बुद्धिजम, चाइमीज और भी कई सारे धर्मों में मान्यता दी जाती है इस जगह के इतने सारे नाम हैं कि इसे दे लैंड ओफ थाउजन नेम्स कहा जाता है और अगर हम रीसर्च की भी मानें, तो हिमाला एक ऐसी जगह है, जिसे आज भी पूरी तरह एक्स्प्लोर नहीं किया गया और इनी में से एक शंभाला मानी जाती है अमेरिकन से लेकर जर्मन नाजीस, हर कोई इस जगह की खोज में हिमाला आया लेकिन शंभाला आज भी एक गहरा राज है और इसी शंभाला का एक राज है अश्वत्थ रिक्ष शंभाला का सबसे पवित्र पेड जिसके नीचे भगवान कलकी का जन होने वाला है वो पेड जो हम कलकी मूवी में भी देख सकते हैं कलकी पुरान के अनुसार, जब ग्रहों की खास दशा होगी तब विश्णुयास और सुमती के परिवार में भगवान कलकी का जन होगा खडग अश्विनी नक्षत्र कलकी मूवी में बताया गया वो दिन जब ग्रहों की एक खास दशा बनती है एक ऐसी दशा जो 6000 सालों में एक ही बार दिखाई देती है खडग का मतलब है आग से बनी दलवार लेकिन असल में अश्विनी नक्षत्र हमारी एस्ट्रोलजी का एक आम हिस्सा है इसे मेश राशी के साथ देखा जाता है मार्च एप्रिल में आने वाला ये नक्षत्र नई शुरुवात की ओर इशारा करता है इसे शक्ती और हीलिंग का प्रतीक माना जाता है माना जाता है कि इस नक्षत्र का प्रतिरूप एक घोड़ा है जो भगवान कलकी का वाहन भी है इसलिए कई लोग मानते हैं कि कलकी अवतार का जन्म अश्विनी नक्षत्र में होगा लेकिन कलकी पुरान के अनुसार, भगवान कलकी का जन बैसाक के बारवे दिन पर होगा, जो एपरिल से में के बीच में आता है, इन दोनों में कुछ दिनों का अंतर है, तो क्या ऐसा हो सकता है कि कई सालों बाद एक ऐसा शन आए, जब अश्मी नक्षत्र को बैसाक महीने में देखा जाए, और वही इशारा होगा कि कलकी अवतार सच में आने वाले हैं, गुरु द्रोन के पुत्र, भगवान शिव के अंश, अश्वथामा, जिने श्री कृष्ण ने स्वहम श्राब दिया, इस मुवी के में क्यारेक्टर्स में से एक मुवी का सबसे पहला सीन, जहा एक अस्तर बना देते हैं, वेद व्यास की महाभारत में भी बिलकुल ऐसा ही हुआ था, अर्जुन के अलावा एक अश्वथामा ही थे, जिने ब्रह्मास्तर का ज्यान था, वो एक ऐसे योध्धा थे, जो किसी भी चीज में ब्रह्मास्तर का आवाहन कर सकते थे, लेकिन इस इसी ब्रह्मास्तर की वज़े से उन्होंने एक ऐसा बाप कर दिया, जिसकी वज़े से स्वयम श्री कृष्ण ने उन्हें श्राब दिया, अगर आप अश्वथामा की पूरी कहानी जानना चाते हैं, तो हमारी ये वीडियो देखिए, मूवी में हम देखते हैं, कि अपने श्राब के बाद अश्वथामा साधना में लीन हो जाते हैं, और अब वो कमजोर हो चुके हैं, उनके चेहरे पर कई सारे घाव हैं, और मूवी में जब उन पर हमला होता है, तो वो जखमी भी हो जाते हैं, लेकिन जैसे उन्हें उनकी मनी मिलती है, उनके सारे घाव भर जा हानी नहीं पहुचा सकता शिफ पुरान के अनुसार अश्वथामा को भगवान शिफ का ही रूप माना जाता है इसलिए उनके माथे पर तीन लकीरे दिखाई देती हैं वो तिलक जो शिफ जी अपने माथे पर लगाते हैं और अगर आप ध्यान से देखें तो मुवी में भी अश्वथामा के सर पर आपको त्रिकुंदर तिलक की तीन लकीरे दिखाई देती हैं अगर आपने नोटिस किया हो तो अश्वथामा पूरी मुवी में सबसे उंचे और बड़े दिखाई देते हैं कहा जाता है कि वो आठ फीट के थे लेकिन महाभारत के सीन्स में जब वो क्रिष्ण या अर्जुन के सामने होते हैं तो उनकी हाइट नॉमल होती है ये भी हमारे ग्रंथों से ली गई बहुत इंपॉर्टन डीटेल है सकंद पुरान के अनुसार जैसे जैसे युग बीटते हैं इंसान की लंबाई कम होती जाती है तो क्योंकि अश्वठामा द्वापर युग से हैं उनकी हाइट ज्यादा दिखाई गई है और यही इस मुवी की खास बात है कि कितनी बारीकी से चीजों को दिखाया गया कल की मुवी का सबसे बड़ा स्पोईलर, सबसे बड़ा कन्फ्यूजन और मुवी का वो पॉइंट जब सब के मूँ खोले रह गए सूर्य पुत्र अंगराज कर्ण हमें पूरी मुवी में ये दिखाया जाता है कि वो भैरवा है जिनने हम शिव के रूप काल भैरव काशी के रक्षक समझते हैं लेकिन साथ ही हम देखते हैं कि उनके जन की कहानी में वो एक टोकरी में मिले थे एक शिव के कैप्टन को बिल्कुल सूर्य पुत्र कर्ण की तरह जो एक रत्खे सार्थी को एक टोकरी में मिले थे यहां तक कि कर्ण की तरह ही भैरवा के शरीर पर हमेशा एक कवच दिखाई देता है जो कई तरह से उनके शरीर का एक हिस्सा नजर आता है अश्वतामा भाग रचेता ब्रह्मदेव का गांडीव है ये इसका प्रतिरोध असंभव है गांडीव धारी अर्जुन महाभारत के सबसे शूर्वीर योद्धाओं में से एक जिन्होंने अपने गांडीव से बड़े बड़े योद्धाओं को पराजित कर दिया एक ऐसा अस्त्र जिससे अर्जुन एक साथ एक लाख योद्धाओं से लड़ सकते थे महाभारत के अनुसार इस गांडीव की रचना स्वयम ब्रह्मदेव ने की थी जिसके बाद ये वरुन देव का अस्त्र बना और अर्जुन को मिला साथ ही उन्हें मिला अक्षय तरकश एक ऐसा जिसके बांड कभी खतम नहीं हो सकते लेकिन महाभारत के युद्ध में गांडीव धारी अर्जुन के सामने आये सूर्य पुत्रकण जो परशुराम के शिश्य थे और उनके हाथ में था विजय धनुष वो धनुष जिससे सोयम महाधेव ने इस्तमाल किया था त्रिपुर अर्जुन को समझाते हैं कि अगनी देव का रत ब्रह्मदेव का धनुष श्री हनुमान और श्री कृष्ण के होते हुए भी अगर वो योध्धा उनके रत को दो कदम पीछे कर सकता है तो उसमें कितनी शक्ती होगी कल की मूवी में प्रभास भैरव है या कर्ण ये तो हम द्वापर यूग में अर्जुन और कर्ण और अब कल यूग में इनके धनुषते युद्ध लड़ा जाएगा हमने मूवी में देखा कि कैसे सुप्रीम यासकिन ने अर्जुन के गांडीव को आराम से उखा लिया इसका एक कारण हमें हमारे ग्रंतों में मिलता है हम ये ज उनकी पीठ यानि पिछले हिस्से से अधर्म और बुराई की जिसका सबसे बड़ा रूप है कली असुर और शायद इसलिए सुप्रीम यासकिन जो कली है या कली के वश में है उसने अर्जुन के गांडीव को बड़ी आसानी से उठा लिया इसके अलावा जो बात हमने श्र कली और कलकी अवतार की आखरी लड़ाई जिजगे होनी है वो जगे है जगनात पुरी और तो और जगनात के मेंशन से हम ये अनुमान लगा सकते हैं कि जिस प्रजेक्ट के की बात की गई है उसमें जो सीरम था वो सीरम और कुछ नहीं बलकि भगवान का अंश है पूरी ज अंसुनी अंदेखी अंकही कहानियों के लिए राज को सब्सक्राइब कीजिए मिलते हैं अगले वीडियो में